हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? सो गाइस क्वेश्चन को देखिए। The molecular orbital diagram of carbide ion would show the following molecular orbital occupancy. Now guys इसमें आप ऑप्शंस को देख के कह सकते हैं इसमें एमओटी लगेगी। नाउ अब एक बात नोट करिए गाइस, जो इसका जो ऑर्बिटल डायग्राम बनाया गया सिग्मा वन एस टू से है, तो आप पूरा नीचे से बना सकते हैं या तो वो मैं आपको वो भी बना के दिखाऊंगा। लेकिन इन टाइप के क्वेश्चंस में अगर आप गौर से देखेंगे ना, ये सब सब में सेम है। तो अगर आप जो वैलेंस शेल है यानी पी ऑर्बिटल, पी सब शेल में जो इलेक्ट्रॉन्स फिल होंगे उनका ही बना दे, तब भी आपका आंसर आ जाएगा, right. Now guys C two negative, जब भी आप इस टाइप के क्वेश्चंस को देखें ना, सबसे पहले आप विदाउट आयंस बना दें, यानी सपोज मैं सी टू का लेता हूँ, उसमें दो इलेक्ट्रॉन्स ऐड कर दूंगा तो वो मेरा उस आयन का हो जाएगा, राइट। नाउ कार्बन बेसिकली इसका जो एटॉमिक नंबर है वो है सिक्स और इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा one S two, two S two, two P two. अब क्या होगा, दो सी एटम्स लिए गए हैं, राइट। सो अब सबसे पहले क्या होगा, मैं वन एस के bonding and orbit, anti bonding जो ऑर्बिटल्स हैं उसमें इलेक्ट्रॉन फिल करूंगा, राइट। अब ये देखिए, सबसे पहले तो ये क्या हुआ वन एस, ये एक क्या हुआ वन एस, वन एस में कितने हैं टू इलेक्ट्रॉन्स। सिमिलरली अब ये क्या हो जाएगा सिग्मा वन एस बॉन्डिंग, और ये क्या हो जाएगा सिग्मा स्टार वन एस, ये क्या हो जाएगा एंटी बॉन्डिंग, राइट। और दोनों में one two three four electrons है, तो वन बाई वन भर दें, one two three and four. Similarly अब आप टू एस टू के भरेंगे तो सेम टू सेम यही आ जाएगा कि टू एस टू, राइट, दोनों में two S two two S two होंगे, एक कार्बन और दूसरे कार्बन में भी ये एटॉमिक ऑर्बिटल्स हैं और ये जो सेंटर में है ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स हैं। तो सिमिलरली इसका कैसा हो जाएगा सिग्मा टू एस, राइट, और ये क्या हो जाएगा सिग्मा स्टार टू एस। अभी इसमें आप इलेक्ट्रॉन भरेंगे तो देखेंगे कितना वन टू थ्री फोर, यानी one two three and four, तो ये भी भर गए, राइट। अब बचा है आपका टू पी, ओके, सब टू पी का यहाँ पे भर देता हूँ। सो टू पी टू है, ये मैं सी टू की बात कर रहा हूँ गाइज। सो इधर हो गया एक वन टू, इधर हो गया वन टू, टू पी यानी वन एंड टू, इधर वन एंड टू, दो कार्बन के हो गए। अब एटॉमिक और जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स वो कैसे होंगे, नीचे बॉन्डिंग ऊपर एंटी बॉन्डिंग। नो इसमें आप एक चीज याद रखें कि इसमें कभी-कभी स्टूडेंट्स है ना कंफ्यूज हो जाते हैं। आप ऐसे याद रखें, देखिए बड़ी ईंट ऊपर छोटी ईंट, छोटी ईंट हमेशा बड़ी ईंट के ऊपर बैलेंस रहेगी, बे-, बड़ी छोटी ईंट के ऊपर अगर मैं बड़ी ईंट रख दूंगा तो बैलेंस नहीं रहेगी, आप ये माने, राइट। सो बड़ी ईंट के ऊपर आप छोटी ईंट रख दें, सिमिलरली ऊपर ऐसा आएगा कि बड़ी ईंट के ऊपर आप छोटी ईंट रख दें, बस हो गया। ये क्या है देखिए, ये पाई टू पी, ये सिग्मा टू पी, राइट, ये पाई स्टार टू पी और ये क्या हो गया सिग्मा स्टार टू पी हो गया। अब देखिए इलेक्ट्रॉन्स फिल कर दें, कितना होगा देखिए वन टू थ्री फोर, तो one two three and four Hund's rule follow होगा, राइट। अब ये तो था सी टू का, सी टू में दो इलेक्ट्रॉन्स और ऐड हो गए, अब दो इलेक्ट्रॉन ऐड हो जाएँगे, ये तो फिल हो गया, अब इसमें भरे जाएँगे वन एंड टू, हो गया गाइज। अब ऊपर कुछ एंटीबॉन्डिंग ऑर्बिटल्स खाली हैं इसके, ऐसे ही हो जाएगा, राइट। आई होप आपको समझ में आया होगा गाइज, राइट। अब देखिए इसमें मैच कर लीजिए कैसे होगा, ये कैसे होगा, sigma one S, right, sigma one S two, sigma star one S two, दो दो इलेक्ट्रॉन भरे हुए, इधर सिग्मा टू एस टू, ऊपर sigma star two S two, ये भी पूरे भरे हुए हैं। इधर पाई टू पी कितने इलेक्ट्रॉन्स भरे हुए हैं, फोर, देखिए इंक्रीजिंग एनर्जी के हिसाब से जाएगा, राइट। फिर कौन सा भरा हुआ है, सिग्मा टू पी, कितने इलेक्ट्रॉन्स भरे हुए हैं, टू, तो अब देखिए मैच कर लीजिए, pi two P four sigma two P two, ये बी ऑप्शन है। समझ में आया गाइज आपको। अब देखिए इसमें नॉर्मली क्या करते हैं कि अगर ऑप्शंस के हिसाब से भी होता है कि ऑप्शन में सपोज यहाँ कुछ और भी चेंज हो जाता तो मे बी आपको पूरा बनाना पड़ता, लेकिन बार छोटी सी आप नज़र डाल ले कि ये सेम था, तो सिर्फ आपको ये सब करने की जरूरत ही नहीं थी, आप सिंपल ये वाला देखते और अगेन आपका आंसर आ जाता। अच्छा एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछूँ, अगर ये पैरामैग्नेटिक है या डायमैग्नेटिक तो कैसे बताएँगे? ये है डायमैग्नेटिक, क्योंकि इसमें कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, क्योंकि यहाँ दो इलेक्ट्रॉन सारे कंप्लीटली है फील्ड, राइट। अगर इन केस ये सी टू नेगेटिव होता और यहाँ पे मैं सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन भरता तब क्या हो जाता ये पैरामैग्नेटिक, लेकिन इस केस में अभी ये डायमैग्नेटिक है। और आपका फिलहाल जो करेक्ट आंसर है वो क्या है, क्योंकि इसमें मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जो ऑक्यूपेंसी थी वही बढ़नी थी, वो ही ये, राइट गाइज। आई होप आपको समझ में आएगा। So thank you for watching guys, like and subscribe, bye.